ओम शान्ति आज 1 सितंबर 2023 की बाबा की साकार मुरली हैं मुरली के महवक्य हैं मीठे बच्चे देह सहित सबकी याद भूल बाब जो है जैसा है उसे यथार्त पहचान स्वयम को बिंदी समझ बिंदी रूप से बाब को याद करो प्रश्न है कौनसा ज्यान इस समय बाब से ही तुम्हें मिलता है और कोई नहीं दे सकते उत्तर है तुम स्त्री पुरुष साथ में रहते क्रहस्ते व्यवार की संभाल करते पवित्रर हो यह ज्यान अभी इसी समय बाब तुम्हें देते हैं और कोई यह ज्ञान दे नहीं सकता तुम्हें दान तो पांच विकारों का करना है लेकिन मुख्य है काम जिस पर पूरी विजय पानी है सर्वशक्तिमान बाप की याद और श्रीमत पर चलने से ही यह ताकत मिलती है गीत हैं दुख्यों पर रहें गुरू ओम शान्ति वही बाप बैट बच्चों को समझाते हैं कौन है यह बाप यह बच्चे जानते हैं जिनके सम्मुख बाप बैठे हैं अब तुम बच्चों की बुद्धी का योग बेहत के बाप तरफ हैं बुद्धी का योग अभी हद के बाप से तोड़ना है सारी दुनिया के जो भी नित्र संबंदी है बलकि इस देह को दुनिया को सबको भूलना है यह बाप के डायरेक्शन मिलते है बाप बच्चों को कभी नहीं भूलते है बाप तो कहते है भक्ती मार्ग में भी तुम भक्तों की हम संभाल करते आये है परन्तु ड्रामा अनुसार तुम बच्चों को भुलना ही है भुलवाती है माय, हम आत्मा है यह भी रावन भुला देते हैं, देह अभिमानी बना देते हैं यह तुम बच्चों का पार्ट हैं ऐसे नहीं कि तुम वह सिर्फ बाप को भुल जाते हो परन्तु वह जो है जैसा है उस बाप की याद और सुख देने का ज्यान भूल जाते हूं अभी तुम जानते हो बाबा कलप कलप आते हैं बाबा कैसा है यह भी बुद्धी में धारन करना है मनुष्यों ने तो शिवलिंग का बड़ा चित्र बना दिया है और सभी के चित्र तो ठीक है जैसे ब्रह्मा, विश्नु और शंकर का चित्र भी ठीक है मंदिरों में पुझे जाते हैं परंतु परमपिता परमात्मा का नाम, रूप, देश, काल, जो हैं वह भूल जाते हैं चित्र भी भूल जाते हैं अभी तुम बच्चों को समझाया जाता हैं कि आत्मा बिंदी रूप हैं स्टार मिसल बिंदी हैं, ब्रकुटी के बीच में रहती हैं, बच्चे जानते हैं, हम आत्मा हैं, शरीर की ब्रकुटी के बीच मुझ आत्मा का स्थान हैं, यह तो सब मानेंगे, बहुत सुक्ष्म बिंदी जैसी हैं, यह भी जानते हो, परमपिता परमात्मा भी ऐसे बिंदी रूप ही होगा खुद आकर समशाते हैं मैं भी बिंदी हूँ परन्तु मनुषों ने बड़ा रूप चोतिर लिंगम बना दिया हैं ये से बुद्ध का भी बड़ा लंबा चोड़ा रूप बनाते हैं पांडवों के शरीर भी भक्ती मार्ग में बहुत लंबे बनाते हैं भक्ती मार्ग में लंबे चित्र होते हैं ज्यान मार्ग में चोटी चीज होती हैं परमात्मा कहते हैं मैं बिंदी हूँ कहा कहा बहुत बड़ा लिंग भी रखते हैं नहीं तो बिंदी की पुजा कैसे हो सकें पुजा तो जरूर बड़ी चीज की होगी न, तुमको अभी बिंदी रूप समझाया है, इन बातों को मनुष्य तो समझ न सके, तुम बच्चों को भी पहले यह समझ नहीं थी, अभी जब परिपक्व अवस्ता हुई है, तु समझते हो, यह तो यथार्थ बात है, अगर परमपरा से शिवलिंग कहा शाता, यह फिर क्या है, तो बाप समझाते हैं कि वह भी रॉंग है, में जो तुम्हारा बाप हूँ, में बिंदी हूँ, तुम्हारा भी बिंदी रूप है, परन्तु पुजा के लिए बड़ा शिवलिंग बनाते हैं, आत्माओं का रूप भी स परन्तु ऐसे हैं नहीं आत्मा इतनी बड़ी हो नहीं सकती आत्मा देखने में भी बड़ा मुश्किल आती हैं यह समझने की बड़ी गुईय बाते हैं आत्मा भी बिंदी रूप हैं इस चोटी सी आत्मा में 84 जन्मों का पार्ट हैं एक से कैन न मिले दूसरे से 84 जन्मों का पार्ट सारा एक छोटी सी आत्मा में नूदा हुआ हैं यह बड़ी खुद्रत की बात हैं सारा पार्ट बिंदी में रहता हैं उस नाटक में भी पार्ट बशाने वालों की बुद्धी में सारा पार्ट रहता हैं न वह है छोटा पार्ट यह 84 जन्मों का पार्ट भी जना है और फिर समझाने की भी बड़ी युक्ती चाहिए इतनी छोटी बिंदी है कितनी छोटी है कितना शक्तिवान है उनको परमपिता परमात्मा कहा जाता है तुम आत्माई उनसे योग लगाने से मास्टर सर्वशक्तिमान बनते हो माया पर जीत बाकर अटल अखंड सूख शांती मैं राज करते हो कितनी समझने की बाते हैं यह है पढ़ाई है भी बहुत सहज यह बाप ही समझा सकते हैं कोई मनुष्य नहीं समझा सकते हैं बरोबर इतनी छोटी चीज परन्तु नाम कितना बड़ा रखते हैं ज्यान का सागर तुम कहते हो मनुष्य स्रिष्टी का भी जुरू चैतन्य है सत हैं अविनाशी हैं कहते आये हैं प्रंतु किसकी बुद्धी में नहीं आता हैं वह क्या वस्तु हैं गुन तो बहुत अथाह गाते हैं अभी तुम बच्चे बाप के सम्मुख बैठे हो जान गए हो आत्मय तो सम्मुख ही हैं सब आत्मय ब्रदर्स ह कितनी चोटी चोटी बिंदी हैं विचार करो मूल वतन का हम जो चित्र बनाते हैं उसमें बिंदी का रूप ही दिखाते हैं जैसे स्टार्स आकाश तत्व में उपर खड़े हैं वेसे ही महतत्व में भी हम ऐसे स्टार माफिक अपने अपने सेक्षन में खड़े हैं जाड च छोटे छोटे स्टार्स का बना हुआ हैं, वहाँ से फीर आत्मा आती हैं, शरीर धारन करती हैं, पार्ट बशाने लिए, कैसे नंबरवार आत्मा आती हैं, यह सारी बुद्धी चलने चाहिए, हर एक धर्म का सेक्षन अलग होगा, बाप दृष्टान्त दे समझाते हैं, बने पिता पर्मात्मा भी हिंदी भाषा में ही समझाते हैं, आज कल जहा तहा इसका प्रचार करते रहते हैं, एक भाषा होना तो मुश्किल हैं, कई समझते हैं, परंपिता पर्मात्मा तो सब भाषाय जानते होंगे, परंतु ऐसे तो हो न सकें, अथा हो अनेक आनेक भाषाय ह वह तो सीखनी पड़ती है परमपिता परमात्मा को तो कुछ सीखना नहीं है उन्होंने कल्प पहले जिस भाषा में समझाया है उसमें ही समझाते हैं बाकी भाषा ये तो हरेक को पढ़नी होती हैं बाप को पढ़नी होती है क्या तुम देखते हो शुरू से हिंदी चली है सब हिंदी सीखते जाते हैं भारत में हिंदी का प्रचार है बाप भी हिंदी में समझाते हैं फिर हर एक को अपनी भाषा में ट्रांसलेशन कर औरों को समझाना पड़े बाप और बाप की रचना का परिचय सब को समझाना है सभी का सद्गती दाता वह बाप हैं यह सब चानेंगे बरोबर बाप आया हुआ हैं बाप कहते हैं मैं भारत में ही आता हूं भारत हमारा बर्थ प्लेस हैं शुके मंदिर देवी देवताओं के मंदिर भी यहा हैं देवी देवताओं का राज भी भारत में होता हैं बाप भी भारत में आते हैं देवी देवता धर्म की स्थापना यहां की ही है, तो मंदिर भी जरूर यहां चाहिए, औरों के इतने मंदिर नहीं होंगे, यहां तो बहुत मंदिर हैं, घर घर में लक्षमी नारेन के चित्र, राधे कृष्ण के चित्र, राम सीता के चित्र रखते हैं, क्योंकि भारत में ह परतु उन्होंने कैसे राज चलिया वह भूल गए हैं चैतन्य में राज करके गए हैं लक्ष्मी नारायन वैखुंट के महाराजा महारानी है उन्हों को राज किये कितना समय हुआ यह भी जानते हैं मुख से कहते भी हैं, क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले देवी देवताओं का राज था, तो क्राइस्ट को दो हजार वर्ष होये ना, तो जो ऐसे कहते हैं, उन्हें उसी बात पर समझाना चाहिए, कहते हैं, क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले देवी देवताओं का राज था अर्थात स्वर्ग था एसे नहीं कि क्राइस्ट भी उस स्वर्ग में था पूछेंगे कृश्चन लोग तब कहा थी यानि उनों की आत्माय कहा थी इस्लामी बढ़ती कृष्चन आदी की आत्माई सब कहा थी यह समझाना तो बड़ा सहेज हैं वह सब निर्वान धाम वा निराकारी दुनिया में थी निराकारी दुनिया भी है दुनिया में जरूर बहुत रहने वाले होते हैं सभी आत्माउं का निवास्थम महत्तत्व रुपी निराकारी दुनिया में हैं तुम बच्चों की बुद्धी में अभी यह हैं, कि इस समय सब देवी देवताओं की आत्मय हाजिर हैं, तब बाप आये हैं, फिर से देवी देवता धर्म की स्थापना करते हैं, समझो, कोई धर्म आता हैं, पहले तो बहुत छोटा होता हैं, छोटी छोटी शाखाय निकल जब तुमारा फाउंडेशन भी पूरा होता हैं, बीज और जाड का राज समझाना तो बड़ा सहज हैं, मनिश्य स्रिष्टी का जाड बहुत धर्मों का हैं, समझते भी हैं, फलाना धर्म था, तो फलाना धर्म नहीं था, अभी छोटे छोटे धर्म निकलते हैं, आगे तो नही थेना, छोटी छोटी शाखाय तो अभी निकली हैं, यह तुम बच्चे जानते हो, और कोई नहीं शानते, आत्मा और परमात्मा का बिंदी रूप नहीं जानते हैं, अभी बाबा नी तुम बच्चों को आकर समझाया हैं, तुम कहते हो, बाबा, हम आपके बच्चे हैं, कल तुम हमारे हो, गोया एडॉप्ट किया, मुख वैंशावली बने, तुम सब एडॉप्टेड हो, बाबा भी ब्रह्मा मुख से कहते हैं, तुम आत्माय हमारी हो, तुम आत्माय भी कहती हो, बाबा आपने जो ब्रह्मा तन में आकर अपना परिचय दिया हैं, हम आपके हैं, ब वर्षे की खुश्बू आने चाहिए, बच्चे ही कहे सकतें, यह है प्रवरित्ती मार्ग, सन्यासियों के शिश्य बनते हैं, वह बाप बच्चे नहीं बनतें, वर्षा बाप से जायदात का मिलता हैं, वह तो कहेंगे हमने गुरू किया हैं, गुरू से तो जायदात का जंगल में चले जाते हैं, वह जायदा दे न सकें, वह है ही निवरित्ती मार्ग वाले, बाप तो जायदा देते हैं, उनसे कुछ नहीं मिलता, जंगल में जायएंगे, तो सन्यासि कहलाएंगे, तुम भी सन्यासि कहलाते हो, वह है हट्योगी सन्यासि, तुम राजोगी सन् सन्यासी अर्थाद पांच विकारों का त्याख करने वाले सो तो तुम त्याख करते हो और फिर पवित्र दुनिया में चले जाते हो वह त्याख करते हैं परन्तु पवित्र दुनिया में नहीं जाते पति दुनिया में ही रहते हैं तो बाप समशाते हैं, आत्मा कितनी छोटी हैं, इतनी छोटी वस्तु में कितनी ताकत हैं, अविनाशी भी हैं, वह बाप इस शरीर द्वारा समशाते हैं, तुम्हारी आत्मा समशती हैं. बाप कहते हैं मैं आता ही तब हूँ जब कल्युक का अन्त हैं तमों प्रधान पतीत होशाते हैं मुझे याद भी तब करेंगे जब संगम होगा तब ही हम आएंगे तब ही विनाश के चिन्न भी देखने में आएंगे सोतो बरोबर देखते हो अभी तुमको समझ मिलती हैं वह फिर औरों को देनी हैं अभी कल्युक का अन्त जरूर हैं यादव कोरो पांडव भी हैं महा भारत लडाई भी हैं बरोबर उस समय राजो भी सीखते थें पांडवों ने विजय पाई यादव कोरो विनाश हुए स्व यह बाब बेट समझाते हैं, बच्चे जानते हैं बाबा की इस राजो की शिक्षा से, हम बरुबर सो देवी देवता पत पाते हैं, तुम पुरुशार्थ करते हो, हम तो नरसे नारायन ही बनेंगे, बाब का वारिस जरूर बनेंगे, तक तो नशिन बनेंगे, फिर जितना ज पहले प्रतिज्या करते हैं, बाप के जनम बाद है रक्षा बंधन, बाप को जानते तो पहले प्रतिज्या करने हैं, बाप कहते हैं काम महाशत्रू हैं, दान तो पांचो ही विकारों का करना हैं, परन्तु पहले पहले मुख्य काम हैं, इनसे बड़ा खबरदार रहेना हैं, सर्व शक्तिमान बाप को याद करने और उनकी शुरीमत पर चलने से ताकत मिलती हैं। बाप का फर्मा नहीं, साथ में रहते, इकटे रहते पवित्र रहना हैं। आगे तो स्त्री पुरुष इकटे रहने से आग लगती थी। बाप कहते हैं इखटे रहो परन्तू आग न लगे अच्छा मीठे मीठे सिहल थे बच्चों प्रती मात पिता बाप ददा का याद प्यार और गुड मौनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की सिखिलते रुहानी मात पिता बाप ददा को याद प्यार खुड मौनिंग और नमस्ते बाबा नमस्ते धारना के लिए मुख्य सार पहली पॉइंट है दिल से बाप को याद कर जाइदात की खुशी में रहना है, पूरा पावन जरूर बनना है, दूसरी पॉइंट है, विचार करना है, आत्मा कितनी छोटी है, और उसमें कितना अविनाशी पार्टनूंदा हुआ है, बिंदू बन, बिंदू बाप के याद में रहना है, आज का वरदान है, स्व इच्छा और द्रिड एक देकर पदम लेने वाले चतूर सुजान भव, स्व इच्छा और द्रिड संकल्प से, एक देकर पदम लेने वाले चतूर सुजान भव, विशलेशन है, चतूर सुजान बच्चे, मिटी से भरे हुए, सुखे चावल देकर, एक पदम गुना भाग्य बना लेते हैं, सिर खजाने 36 प्रकार से भी शादा वराइटी ले लेते परंतु कई बच्चे वह भी देने के समय सुदा मा के मिसल खच्छ याने बगल में चिपा कर रखते हैं बाप खींच कर ले सकते हैं लेकिन खींच कर लिया तो उसका रिटर्न इतना नहीं मिलेगा इसलिए स्व इच्छा और द्रिड संकल्प से एक देकर पदम लेना यही चतुराई हैं इस देने में ही कल्या नहीं आज का स्लोगन हैं साक्षी बन न्यारे होकर हर खेल को देखने वाले ही साक्षी द्रिश्टा हैं अच्छा ओम शानती